खबर औरयय जिले के कसबा बिधूना से है जहां घर में अकेली महिला करेंट की चपेट में आ गई है। गटना के बाद परिजनों में कोहराम मच गया, महले के लोगों और परिजनों के द्वारा महिला को सामदाइक स्वास्त केंद्र बिधूना में उपचार के लिए भरती कराया गया, जहां उसकी मौत हो गई। होनी को कोई नहीं जानता कब घटित हो जाए। कुछ ऐसा ही इस परिवार के साथ भी हुआ। आपको बता दें के महिला मुहिता अग्नियोत्री पतनी संजीब अग्नियोत्री उम्र करीब 45 वर्ष निवासी तिलक नगर घर में अकेली थी, जबकि उसके पती और अन्य परि में लोग घर में पहुँचे, परिजनों को सूशना दी, आनन फानन में महले के लोगों और परिजनों के द्वारा महिला को उपचार के लिए सामधाइक स्वास्त केंद्र बिदूना में भरती कराये गया, जहां डॉक्टरों के द्वारा काफी प्रयास और उपचार किये जाने के बाद महिला की मौत हो गई, इस दौरान परिजनों में कोहराम मच गया, आपको वदा दें कि महिला की छोटी-छोटी दो पुत्रियां है, इस्तुती और तन्वी, जबकि एक धाई वर्ष का छोटा पुत्र कनहिया भी है दक साब है कि CSC में महला आई है, बता गया है कि करंट की चपेट में आई है, क्या है मामला पुत्रा पुत्रा का नाम जो है मोहिता अगनुत्री, वाइफ ऑफ संजीव, जिनकी लगबस 48 साल है, और तिलग नगर बिदुना की निवासी है, सुनने में ये चला है कि पंखे म करंट के कारण उनकी मृत्य हो गई, अस्पताल में जो है अमरत गोसित कर दिया गया है, क्या नाम आपका, सुछ परताब से, कहा रहते आप, तिलग नगर मौले में, क्या मामला हो या एक महला ये गंबीर अबस्ता में, ये इनको करंट लग गया फ़लाटे पंखे से, अच गेट बंद था जिसका, हम लोगों ने कासी काफी मेहनत करके इसको पंके को अटाया, पहले गेट कुंदी बंद थी, कुंदी को तुडवाया, इसके बाद अंदर गुसे तब इनको बागीश डाक्टर के या ले गए, उन्होंने का सरकारी अस्पता ले जाए, यहां पे ल होगी लगों, अरतिक साथ